मेरा बेटा कारगिल युद्ध में शहीद हो गए, कैप्टन उमंग भारद्वाज। लेकिन मैं अपने बेटे और पोते किसी को भी आर्मी में जाना बिल्कुल पसंद नहीं करूंगी और जाने भी देना नहीं चाहती। ठीक है, जो आर्मी की हालात है इतनी खराब हो चुकी, कारगिल युद्ध की जो अभी वो मनाया जा रहा है, उनके पास जूते तक नहीं थे आर्मी में पहाड़ों में चढ़ने के लिए। जवान जवान ऑफिसरों को पहाड़ों पर चढ़ाया गया है। किस लिए मारे गए जिनकी ट्रेनिंग भी पूरी नहीं हुई? क्यों कारगिल युद्ध में भेजे गए बच्चे? वो माएँ नहीं थी जिन्होंने पाल पाल के अपने ऑफिसर बनाए थे? क्यों नहीं ट्रेनिंग दे दे के भेजे गए सरकार ने? अपने बच्चे जाते नहीं है और बाकी बच्चों को मरवा देते हैं ले जाकर। कहाँ रहती है सरकार फिर उसके बाद? आप बताइए सरकार क्यों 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 लोग आर्मी में जाएंगे? मैं तो कहती एक को भी आर्मी में नहीं जाना चाहिए। और मेरे स्कूल के अंदर चार सौ बच्चे पास आउट होते हैं ट्वेल्थ से, एक भी बच्चा जाना नहीं चाहता आर्मी के अंदर, एक भी नहीं कहता कि हम आर्मी में जाएंगे।
ऐसे ही आप लोग सब बैठे हैं। My son in law, he is also colonel in the army, वो वो भी बैठे हुए थे डाइनिंग टेबल पे इफ्तारी के लिए, बिल्कुल दस एक मिनट रह गए हुए थे। He started taking interview of everybody. मुझे कहते हैं माँ ऐसे ही बैठे हो, बार बेल बजे और कोई कहे अली का तबूत आया तो आपकी क्या हालत होगी।
अच्छा,
और I looked at him like Ali, मैंने कहा अली कोई टाइम कैसा होता है बेटा, what are you talking. मैं ये कह के उसको मैं किचन में चली गई, लेकिन he was insisting something, हमें शऊर नहीं था, he knew everything what was coming in his life. फिर अपने अब्बू को कहते हैं, इसी तरीके सारी बहनों को एमी चेक बुक निकाल के अपनी छोटी सिस्टर को कहता है this is one lakh rupee, मेरे खून पसीने की कमाई है और बर्फ की कमाई है। I want कि मैं अगर नहीं रहूंगा ना, वापस नहीं आऊंगा, तो ये तुम्हारी शादी के खाने के लिए है। And I gave that cheque to my daughter
ये कितने दिन पहले की बात बता रही हैं आप शहादत?
just fifteen days पहले। वो जुमातुल विदा था, उसके बाद छब्बीस रमज़ान थी जिस दिन ये चला गया घर से, खुदा हाफिज करके हमें, और ट्वेंटी सेवेंथ वाले दिन शहीद हो गया, ट्वेंटी सेवेंथ रमज़ान।
हालांकि उसकी छुट्टी सी ओ ने एक्सटेंड कर दी थी।
एक्सटेंड कर दी थी, फोन आया कि तुम मक्सी ईद करके आना, लेकिन by that time he has left.
मैंने कहा नहीं बेटा, तुम ए ग्रेड सोल्जर के बच्चे हो, ए ग्रेड सोल्जर हो, go back on duty, duty पे टाइम पे जाओ, नो एक्सटेंशन। वो अच्छा सोल्जर नहीं होता जो छुट्टी बढ़ाने की रिक्वेस्ट करता है।
And over there on the dining table before leaving he said, माँ मैं आपको बताऊं, मैंने वहां पे ना, आप ख्वाब नहीं समझेंगी, मैंने हकीकत देखी सियाचिन में। मैंने कहा what did you see? कहते हैं ऐसे मैं, मेरी टाइम वहाँ पे turn by turn duty होती है, कहते हैं रात को कोई ढाई बजे मेरी ड्यूटी बनी और मुझे मेरे आके जवान ने कहा कि सर उठे, अभी आपका आपकी ड्यूटी है तो ज़रा बाहर जाके ड्यूटी दें।
हाँ। हाँ। हाँ।
कहते हैं माँ जैसे ही मैं बाहर आया हूँ, बैनेट मैंने बर्फ़ में रखी है, डाली है, एंड मैंने घुमाया नजरें पहाड़ों की तरफ सारी, just looking the intensity.
जी हाँ, Ji ji ji.
At that time he was uh, on that post which is called Labak, where God is zero meter.
Oh my God, zero.
हमेशा कहता था माँ मुझे यूं लगता है कि मैं ऊपर हाथ करूंगा तो मुझे खुदा कहेगा अस्सलाम वालेकुम, इतनी हाईएस्ट पोस्ट पे हूँ।
इतना ऊपर, इतना, हाँ हाँ।
और मैंने उसको कहा, मैंने कहा बेटा, कहता मैंने वहाँ पे ख्वाब कहता माँ मैं समझा मैं ख्वाब देख रहा हूँ। कहता मैं बाहर निकला हूँ तो मुझे इतनी खूबसूरत सियाचीन की पहाड़ों से आवाज़ आई अजान की।
हाँ।
कहते जैसे खाना काबा की अजान होती है ना, इस तरीके की अजान। कहते माँ आप सोच नहीं सकती हो कि मैंने इधर देखा उधर देखा, ये कहाँ से आवाज़ आ रही। कहते मैंने कहा शायद मेरे शऊर में है। और कहते अपने आप से ही मैंने कहा मक्सी तहज्जुद का टाइम है, अब तेरे पे लाजिम हो गया तहज्जुद पढ़।
और वहां उसने तहज्जुद पढ़ी बाहर।
तहज्जुद पढ़ी और कहते हैं जैसे ही मैंने नमाज पढ़ के मैंने अल्लाह अकबर सलाम फेरा, कहते हैं माँ मेरा अल्लाह जानता है कि मैं झूठ नहीं कह रहा हूँ, मैंने ढाई तीन हजार सफ़ों का मर्द देखे, इतनी इतनी बड़ी दाढ़ियाँ और उनके सफ़ेद लिबास, उन्होंने मेरे साथ नमाज पढ़ी। जैसे मैंने अल्लाह अकबर अस्सलाम वालेकुम कहा, उन्होंने भी कहा अस्सलाम वालेकुम। और कहता है माँ मुझे खड़े खड़े, मैंने कहा ये ख्वाब है। कहते मैंने अपनी जोर से अपने आप को काटा और फिर कहते मैंने कहा नहीं ख्वाब नहीं, तो हकीकत देख रहा हूँ मैं। और कहते फिर मैंने अपने आप को फील किया और मुझे एक सौ चार से कम बुखार नहीं था।
आंटी कभी हम्म
I came inside the igloo और मैंने आके अपने जवान से कहा चाय बनाओ जल्दी करो।
oh
कहता साहब दो मिनट भी आपने ड्यूटी नहीं दिया और आप अंदर आ गए हो, ये तो कोई बात ना हुई। कहता है देखो समंदर खान, उसका सरजमीन उसके बैटमैन का नाम था, कहता है सरजमीन तुम हमेशा मुझे कसीदे सुनाते हो, कभी तुम्हें वहाँ एक दाढ़ी वाला नजर आया, कभी तुम बर्फ क्राइविस में गिरने लगे थे तो तुम्हें किसी ने हाथ से पकड़ के बाहर निकाल दिया, तो आज मुझे जो तुम सुनाओगे ना मैं तुम्हारा मजाक भी नहीं उड़ाऊंगा और मैं तुम्हें झूठा भी नहीं कहूंगा।
हाँ, क्योंकि मैंने खुद देखा है, मैंने खुद देखा।
वो कहता है साहब जी आप ये हमको बताओ कि आपने क्या देखा आज, जो आज हमारी बातों को सच मान रहे हो।
या या आपका दिल चाहता था वो कभी आपको झंडे वाली गाड़ी में लेके जाए?
बहुत ज्यादा। और ये भी उसने मुझे ये अल्फाज मुझे ये कहे, मैं मैंने उसको कहता ना, कहता माँ तबूत आ जाएगा तो फिर, मैंने कहा बेटा, कहता माँ आपकी इसके अलावा क्या ख्वाहिश है? मैंने कहा बेटा मेरी ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश है कि तुम्हारे अब्बू ने मुझे झंडे वाली गाड़ी में नहीं बिठाया। I want कि you become a general and I sit in your car.
Oh my God,
तो इतने लाशऊरी से शाइस्ता बेटा उसने यूं कॉलर ऊपर करके कहता माँ सोच को थोड़ा और ऊंचा कर लो। मैंने कहा what do you mean सोच को ऊंचा, जर्नल की गाड़ी से ऊंचा क्या होगा?
क्या होगा, सही बात है।
तो मुझे कहते हैं माँ तेरे आगे मैं झंडा सिरनगू कर दूंगा।
ओह
कहते हैं ये झंडे वाली गाड़ी तो बहुत छोटी सी चीज है जिसकी आपने ख्वाहिश की है माँ। And exactly after fifteen days that flag was in front of me on the body of my son. पांच दिन मेरा बेटा बर्फ के नीचे दबा रहा है, रेस्क्यू पार्टी ने जाके उसको निकाला है, उधर से शेलिंग, ऊपर से बर्फें गिरती रही हैं, पहाड़ पूरा बन गया उनकी पांच लोगों की, छह लोगों की बॉडीज के ऊपर। और मेरे साथ कर्नल साहब यही एक बात कहते रहे, बच्चा जख्मी हुआ है, कुछ नहीं हुआ, फिक्र ना करो, ठीक हो जाएगा।
इससे पहले कि मैं ब्रेक लूं, <clears throat> ये कैप्टन साहब का, कैप्टन शहीद का लास्ट लेटर है जो इस वक्त मेरे हाथ में है। इसकी ट्रांसलेशन मेरे पास है। उन्होंने अपने घर वालों के लिए लिख कर ये रखा हुआ था जाने से पहले। आ, ये मैं पढ़ना चाहूँगी, फिर मैं ब्रेक लूँगी और उसके बाद अपने आज के सारे हीरोज़ को आपसे मिलवाऊंगी। कैप्टन साहब ने लिखा था, मेरे प्यारे वालिदैन, बहन भाई, बराए करम अपने आंसुओं को कंट्रोल करें। आप सबको फ़ख्र होना चाहिए कि आपके बेटे ने मुल्क और कौम के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया है। अम्मी जी, मुझे मालूम है कि ऐसी सूरत हाल पर काबू करना आपके लिए मुश्किल है, लेकिन ये तो ज़िंदगी का एक हिस्सा है। मेरी शहादत के बाद मेरी चंद एक ख्वाहिशात हैं। कोई जुमेरात वगैरह नहीं होगी। अगर कोई मेरे लिए कुछ करना चाहता है तो वो सिर्फ कुरान पाक पढ़े। मैंने यूनिट की कमांडो टीम को पंद्रह सौ रुपये देने हैं जिसने मेरे साथ छंप में हिस्सा लिया था। गुलबर्ग वाले पेट्रोल पंप पर पंचर वाले को आठ सौ बीस रुपए दिए हैं। मेरी कब्र इस्लामी कवानीन के मुताबिक होनी चाहिए और यूनिट में काबुल चालीस बलोच में देना है। मुझे किसी के साथ कोई रंजिश नहीं है। मेरे लिए मेरे वालिदैन और मेरी फैमिली सबसे अच्छी है। अम्मी अब्बू, मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ और समझ लें कि मैं मुर्दा नहीं हूँ, मैं जिंदा रहूँगा। ए पुत्र हटाते नहीं विकदे। हनी, छोटे भाई का जो बेटा है उसको बलोच रेजिमेंट में जाना चाहिए। खुदा हाफिज, आपका कैप्टन अली मक्सी। यहीं पे हम एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और आपको मिलवाएंगे अपने आज के सारे हीरोज से।